हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? आज मैं आप लोगों के साथ में फ्रूट रायते की रेसिपी शेयर करूंगी। क्या आपको पता है कि जो ये रायता है वो probiotic और विटामिन से भरपूर रायता है। probiotic हमारी gut health को इम्प्रूव करता है और जो विटामिन हैं वो हमारी त्वचा को सुंदर बनाते हैं। तो ये हमारी बॉडी के इंटरनल एंड आउटर दोनों के लिए बेनिफिशियल है। दही के अंदर सबसे ज़्यादा प्रोबायोटिक्स पाए जाते हैं और fruits के अंदर तो आप जानते ही हैं कि कितने ज़्यादा विटामिन और मिनरल्स होते हैं। अगर आप ऑफिस के अंदर रायता बना के ले जा रहे हैं या फिर आप रायते को ऑलरेडी बना के रख रहे हैं और आप इसे चार पाँच घंटे के बाद में खाएंगे, तो फिर मैं आपको एक ऐसा तरीका बताऊंगी जिससे कि जो आपका रायता है वो एकदम सोगी नहीं होगा और खाने के अंदर बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा और खट्टा भी नहीं होगा। आपका रायता बिल्कुल Fresh रहेगा, कोई उसे देख के बता भी नहीं सकेगा कि आपने उसे पहले से बना के रखा हुआ है। मेरे हस्बैंड अभी डेली यही लेके जाते हैं लंच के अंदर और जब वो उसे खाते हैं तो वो बताते हैं कि वो एकदम ऐसा लगता है कि मैंने अभी Fresh बनाया है। तो सबसे पहले हम fruits ले लेंगे। Fruits के अंदर हमने बनाना लिया है, हाफ एप्पल लिया है, थोड़े से अनार के दाने लिए हैं, ग्रेप्स लिए हैं और हमने दो डेट्स लिए हैं। इस डेट्स को मैंने भिगोया नहीं है, इस डेट्स को डायरेक्टली ले लिया। सबसे पहले जो अंगूर हैं उसको ऐसे कट कर लेंगे। उसके बाद में जैसे मैं आपको दिखा रही हूँ वैसे आप एप्पल को कट कर लो, बनाना को कट कर लेना, उसके बाद में जो डेट्स हैं उनको कट कर लेंगे। गर्मियों के अंदर ये रायता खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है और ये बहुत ही हेल्दी भी है। जब हम इसे बनाते हैं तो हमें ऐसा लगता है कि इसके अंदर कुछ खास इंग्रेडिएंट्स नहीं डल रहे हैं, ये बनाने में बहुत सिंपल है। पर कुकिंग का ये रूल है कि जितनी सिंपल रेसिपी होती है उतना ही ज़्यादा उसको बनाना ट्रिकी होता है। तो इस रायते के अंदर कौन-कौन से fruits डलेंगे और कौन-कौन से मसाले डलेंगे वही इसकी ब्यूटी है बेसिकली। आप लोगों में से कुछ लोगों ने मुझे कमेंट्स किए थे और मुझसे इस नाइफ़ के बारे में पूछा था। आजकल तो जो ये नाइफ़ है ये अमेज़ोन पे आपको मिल जाएगा। वैसे ये बेस पहले हमें कलकत्ता या बॉम्बे से मिलता था और वहाँ से हम स्पेशली इसको मंगवाते थे अपने रिश्तेदारों से, क्योंकि एक बार आप इसे यूज़ करने लगोगे तो फिर आप किसी और नाइफ़ से कटिंग नहीं कर पाओगे। अब हमारे सारे fruits कट गए हैं तो अब हम रायता बनाना स्टार्ट करते हैं। मैंने यहाँ पे जो ये बाउल लिया है ये मेरे हस्बैंड लेके जाते हैं ऑफिस के लिए, तो मैं आपको दिखाती हूँ कि मैं इसको अंदर कैसे रायता बना रही हूँ। सबसे पहले तीन से चार चम्मच Curd डाल लिया। अब हम इस Curd को ऐसे फेंट लेंगे, जैसे मैं आपको यहाँ पे स्पून से दिखा रही हूँ, इस तरह से स्पून से इस Curd को फेंट लेंगे हम। अब इस Curd को फेंटने के बाद में हम इसके अंदर fruits डालना स्टार्ट करेंगे एक एक करके। आप इस Curd को अच्छे से फेंट लो, जैसे कि मैं यहाँ पे फेंट रही हूँ। आप देखोगे कि मैंने यहाँ पे स्पून का यूज़ किया है, किसी और चीज़ का यूज़ नहीं किया। स्पून से भी अच्छे से फेंटा जा सकता है। अब हम एक एक करके fruits डालना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमने अनार डाल दिया, उसके बाद में हम ग्रेप्स डाल देंगे।
ग्रेप्स को डालने के बाद में आप इसमें बनाना डाल दो। जब आप बनाना डाल दोगे उसके बाद में आप इसके अंदर एप्पल डालो। अब आपकी प्लेट के अंदर बाकी जो भी fruits बचे हैं धीरे धीरे आप उन सबको डाल दो। पहले मैंने सारे एप्पल फिनिश कर लिए, अब बनाना फिनिश कर लिया। अब इसके अंदर मैं जो ग्रेप्स हैं वो सारे के सारे डाल दूँगी। थोड़ा सा अनार डाल दूँगी गार्निशिंग के लिए ताकि वो अच्छा लगेगा। अब हम उसके अंदर डेट्स डालेंगे। हम इसके अंदर चीनी नहीं डाल रहे हैं, आपने देखा है, क्योंकि हम जो डेट्स डालेंगे उससे नेचुरल स्वीटनेस आ जाएगी और बनाना के अंदर भी नेचुरल स्वीटनेस होती है। अब हम इसके अंदर पम्पकिन सीड्स डालेंगे। पम्पकिन सीड्स की क्वांटिटी हमने इतनी ही रखी है, अगर आपके हस्बैंड को या आपको ज़्यादा पसंद है तो आप ज़्यादा डाल दो। उसके बाद में हम इसके ऊपर चाट मसाला डालेंगे थोड़ा सा। चाट मसाला डालने के बाद में हम इसके ऊपर भुना हुआ जीरा डालेंगे। भुना हुआ जीरा डालने के बाद में हम इसके ऊपर काला नमक थोड़ा सा बुरकेंगे और हम थोड़ा सा सफ़ेद नमक डालेंगे। अब जो यहाँ पे ट्रिक है या ध्यान रखने की बात है वो ये है कि आप इस डब्बे को एज इट इज़ डायरेक्ट बंद कर देंगे और साथ में एक स्पून दे देंगे अपने हस्बैंड को ऑफिस में, या खुद भी एक स्पून ले जाएंगे अपने लिए। तो इसके अंदर हमें इसको मिक्स नहीं करना है। अगर आपने इसको मिक्स कर दिया तो ये बहुत सोगी हो जाएगा, खट्टा हो जाएगा, खाने के अंदर बिल्कुल भी Fresh नहीं लगेगा। अगर आप इसको एज एज इट इज़ लेके जाओगे बंद करके, या फिर अगर आप किसी को सर्व भी कर रहे हो, आपको तीन घंटे बाद भी सर्व करना है, उस टाइम पे आप वहाँ पे जब सर्व कर रहे हो वहाँ पे रखो और साथ में एक स्पून रख दो कि भाई जब आप इसको सर्व कर रहे हो तो आप खुद से इसको मिक्स करो और फिर तब लो, ये तभी Fresh लगता है। अगर आप इसको ऐसे पूरा मिक्स करके दोगे तो खाने में भी थोड़ा सा अजीब लगता है और साथ में इतना Fresh भी नहीं लगता है। तो फ्रेंड्स, हमारी probiotic और विटामिन और मिनरल से भरपूर रेसिपी यहाँ पे रेडी है, जो कि खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है और साथ में हेल्दी भी है। तो आप इसे फटाफट अपने घर पे ट्राई करना और अपना एक्सपीरियंस मेरे साथ में शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलना। Bye, thank you for watching my videos.